नमस्कार आज बात करेंगे राजस्तान के सियासत की तो वहीं पर देश में परदान मंतरी नरेंदर मोधी के खिलाब विरोधी हो रहे हैं एकत्रित आज तीन एहम उद्दू पर बातचित करेंगे उनमें पहला क्या परदान मंतरी नरेंदर मोधी के खिलाब विरोधी बना प वसंद्रा राजिय के बिना बाजपार राजस्तान में सरकार बना पाएगी लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं नरेंदर मोदी के किलाब विरोधी एकजुट हो गए हैं पट्ना में और बादचीत ते कर रहे हैं एजेंडा कि किस तरीकी से 2024 में प्रदानमंत नरेंदर मोदी को हराय जाए आज पट्ना के अंदर विपक्सी पार्टियों के तमाम नेता एकत्रित हुए राहुल गांदी उद्दव ठाकरे अकलियस यादव हैमन सोरेन इस तरीके के सबी लोग जो विरोधी पार्टियों के नेता हैं वो सब लोग वहां पर एकत्रित हुए और रननिती हो सके और विपक्स के में कोई किसी ना किसी को परदानमंत्री के रूप में चेरा बनाया जाए लेकिन इसकी इन सब का एहम किरदार यह है कि इन सब की मुख्य भूमिका में कौन होगा इन को लीड कोन करेगा क्या राहुल गांदी करेंगे या किसी और निर्ने होगा यह पर मौझूद हैं तमाम मलीक आरजुन कड़के हैं राहुल गांदी हैं तो तमाम जो नेता हैं वहां पर मौझूद हैं रननीती बना रहे हैं किस तरीके से दोजार चोईस में परदानमंत्र नरेंदर मोधी के किलाव उत्रा जाए लेकिन उससे पहले दोजार तेवीस की र रूप में उनको कहा गया योजनाएं बताए गई हालांकि हिंदी बासित्र जो है उनमें और करनाटक में अलग थोड़ा सा परभाव देखा जा सकता है लेकिन देखिए करनाटक के अंदर वही योजनाएं लागू की गई जो राजस्तान में मुक्यमंत्रिया सोक गहलोत न आचदिशगरण राजस्तान में जो योजनाएं हैं मुक्यमंत्रिया सोक गहलोत जो योजनाएं लेकर आए उन्हीं योजनाओं को वहां भी बताया जा रहा है उनके आदार पर वहां पर जीत हासिल की जा सकती है कॉंग्रेस की ये इच्छा होगी कि कॉंग्रेस वहां पर म फिरफ से जीत मिली है तो विपक्स की सभी पार्टियांं उनने एक नया जोस बरा है क्योंकि एक भुष्ट अप मिला है करनाटक में जीत के बाद में तो वुष्ट अब पहना चाहें कि और आगे भी इसको बरकरारण पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं क्योंकि सच्चिन पाइलेट पिछले कुछ दिनों से सांत बैटे हैं अब तो ट्रेंड यह भी हो रहा है क्योंकि उन्होंने यह कहा था कि 15 दिन का अल्टिमेटम दिया था जब उन्होंने पैदल यात्रा किती जंसंगर्ष यात्रा अजमेर स उन्होंने कहा था कि रण होगा और 15 दिन में मांगे मानी जानी चाहिए लेकिन उसके बाद में सच्चिन पाइलेट सांत बैटे हैं तो क्या यह समझा जाए कि तुपान से पहले कि यह सांती है सच्चिन पाइलेट के पास अब मुक्यते जो रास्ते देश सभी बंद हो जा सकते थे कहा जा रहा हा था कि बाजपा उनको सपोर्ट कर रहिए बाजपा का एजेंड है तो बाजपा में जाने के बाद तो होती भी तो वहां पर रही पास पाजी बड़ी नियता और पूरू मुक्यमंतری वसंद्रा राजी A.P वहां पर सामझे से बैठना मुश्किल है क्योंकि वहां पर उनको वही जवाब देना पड़ेगा कि जिस पार्टी की पर्मुग नेता पर आपने जिस्तर के आरोप लगाए आज उसी पार्टी में आप बैटे हैं तो वसंद्रा राजे से उन्होंने दुस्मनी मोल ले लिए बासपा में जाने का ओप्सन अब खतम होता हुआ नजर आ रहा है दूसरी तरफ बात कर लें उनकी खुद की पार्टी की तो खुद की पार्टी का नकार चुके हैं कि पार्टी नहीं बनाएंगे कोंग्रेस में रहेंगे कि दिल्ली में उनको बड़ा पत मिलेगा या राज कि उन्होंने यह एक्षेप्ट भी किया है यह भी माना है कि पिछले जो मेरे कारेकालते उनमें कम्यूनिकेशन गेप रहा है तो इस बार आप देखिए कि वो लगातार हर दूसरे तीसरे दिन जब भी वो फिरी होते हैं तो सीमर के अंदर हमेशा लोगों से मिल रहे हैं अंपरक्सादने की कोसिस कर रहे हैं इससे क्या है कि उनको जनता के बीच में जो जुडाव है और बढ़ेगा और दूरियां है वो कम हो जाएगी मुक्यमंत्रिया सो कहलो कि एक मैं बात यह भी है कि इस बार वो जनता की बीच में महंगाई रात केमपू में जा रहे हैं उनके चेतर में तक काम हो रहे हैं वेद प्रकास सोलंग की हो आज डिंग कुमेर में उनकी बड़ी सबाय वहां पर बड़ी गोशना है कि तो तमाम राजस्तान में जहां पर भी जा रहे हैं और यह मैं तो पुन बात देखिए कि सच्चिन पाइलेट खेमें से जो आए जो लोग जो विदायक मंत्री थे उनके चेतर में जाकर भी बड़ी बड़ी गोशना ही हो रही है तो इसका मतलब कि सच्चिन पाइलेट गुट को भी अपनी तरफ करने की कोशिस है मुक्यमंत्री असोग गैलोट जादूकर यूई नहीं कहाब जाता क्यों कि राजस्तान में उनकी जादूकरी लगातावर चल लिय twyra कल की बात करें तो कहा जा रहा है कि सचन पाईलित की दिल्ली में बड़ी के जारी है प्रिंका गांदी के साथ उग्याम मलिक अर्जुर्बनों कोपाल सब के जाद में बड़ी बेट के हुए राजस्तान आये जहां पर मुख्यमंत्रिया सोग गहलोत के साथ साथ डोटासरा मोजूद थे और रंधावा चारों लोगों ने एहम बेटक की और शंगठादनात्मक का चर्चा भी की उन्होंने किस तरीके से राजस्तान की आगे की रणनीती बनाई जाएगी तो इसको एहम माना जा रहा है क्योंकि आज मुख्यमंत्रिया सोग गहलोत डिंग कुमेर की सबाह में हैं तो वहां के बाद में अब यह माना जा रहा है कि कही ना कहीं कैसी गोपाल आकर जो कहा है उसके बाद में बड़ी कोई कोई गोशना मुख्यमंत्रिया सोग गलोद कर सकते सचिन पालेट को लेकर क्या कुछ भोसना हो सकती है क्या सचिन पालेट की मुलाकात अप रिंका गांदी राहुल गांदी से भी करवाएगी यह भी महत्तुपूर्ण होगा इस करवाएंगे मुखे मंत्रिया सोग गरूत लगतार दावा कर रहे हैं कि हम रिपिट कर वाएंगे तो वह सचिन पाइलेट को साथ लेकर राजस्तान में चुनावी रन में जाएं क्योंकि महज 3-4 महीने रह गए उसके बाद में आचार सहीता लग जानी है और उसके बाद में क कोई कुछ होने वाला है नहीं तो ऐसे में अब सचिन पाइलेट की निना इक भूमिका में हैं उस मोड पर हैं देखिए वैसे तो कहा जाए तो सचिन पाइलेट के बाद इस्तिति वह हो गई है कि सांप के मूँ में चचुन्दर क्योंकि ना उनसे अब उगलते बन रहा है अब इस्तिति जो है वह आला कमान की पास है आला कमान कोई अहम निर्ने ले तब जाकर कुछ इस्तिति सामान ने हो सकती है जिस तरीके से दो दोसा के अंदर 11 जून को सबाती और उसमें जो लोग उमड़े थे वहाँ पर जो जनता उनके लिए आई थी वह देखने वाला था और उस समय लग रहा था कि कोई बड़ी गोशना होगी लेकिन किसी तरीके की कोई गोशना नहीं भी कोई कारवाई नहीं भी को कदम नहीं उठाया गया सचिन पाले ने कहा था कि हम पूरे राजस्तान में आंदोलन करेंगे पैदल पैदल गूमेंगे लेकिन तमाम तरीके की बाते जो थी वह बाते बनकर रहे गई और वह अब कहीं ना कहीं उनके समर्थकूं में भी निरासा पैदा कर रही है क्योंकि जिस तरीकी का जोस उनके अंदर था इस तरीकी की बाचीत वह कर रहे दें सचिन पाइलेट उससे लग रहा था कि कई ना कई अब एक नया मोर्ट से राजस्तान में आएगा को नई पार्टी बनेगी या सचिन पाइलेट खुद अलग जाएंगे पूरी राजस्तान में सचिन पाइलेट का महतुपूर्ण और एहम योगदान यह भी है कि सचिन पाइलेट वहां से सीटे निकाल कर ला सकते लेकिन ऐसी स्थिति में अब कुछ करनी रहे हैं सांत बैटे हैं चुनाव नजदीक हैं कहीं पर कोई सबाएं नहीं कहीं मिलना नहीं जुलना नहीं दिल्ली में बैटे हैं बात चीज चल दिए हैं उन समाज को जो लोग और से चिन पाइलेट के लियुग ग़ें हैं सब मुक्यमंत्री असो गयलोद ने जिस तरीके से योजनाओं का पिटारा कोला है दस योजनाओं जो महंगाई रात केंपू में लगाई है बिजली फिरी हो अनपूर्णा पेकेट योजना हो या पिर जो जानवर हैं जो किसानों के पसू है उनके बीमा की योजनाओं हो चिरंज चुके हैं कि जो चुनाओं नहीं लड़ना चाहते हैं वो भी सामने आये और कहें और इसका देखिए नतिजा भी देखिए कि आप जिस तरके हैं मराम चोदरी है दीपेंजरी सिंग शेकावत है और भी एक दो नेता है जोनोंने साप अब यह कह दिया है कि हम आगे यही आया है कि इस बार बड़े जो नेता है बड़े चुनाव लड़ेंगे जो यूवा नेताओं को मोका दिया जाएगा तो ऐसे में चैरे पर चुनाओं और विदान सब्सक्राइब चुनाओं निश्य चेरों पर होता है तो चेरे को तवज़ों दी जाती है तो इस बार निश्य ती सब्सक्राइब करनेश में और उन पर यूवाओं को मोका दिया जा सकता है तो ऐसे में क्या इस्तिति होने वाली यह भी एहम होगा यूवाओं को सादेंगे सचीन पाइलेट और दूसरी तिरब मुक्यमंत्रिया सोग गयलोथ तमाम राजस्तान में बातचीत कर दूसरी पार्टी में जोइन कर सकते हैं या बगावत कर सकते हैं लेकिन कहीं ना कहीं अब इंतजार यह भी है कि बास्पा की तरब से को मुक्यमंत्री चेरा जो है वह गोसित नहीं हो रहा है तो इसमें भी कॉंग्रेस अभी रिजर्व है कि सचीन पाइलेट को किस तरीके स काम में लिया जाए सचीन पाइलेट का चेरा किस तरीके से यूज किया जाए मुक्यमंत्री के रूप में जब भी सवाल पूछा जाता है बास पासे तो कह रहे हैं कि मोधी के चेरे पर चुनाव लड़ा जाएगा लेकिन ये कहीं ना कहीं ये भी एक रननीती का हिस्सा हो सक कि वह सारी पार्टी को एकजूट कर लेंगे लेकिन स्थिति कमोबेस वही की वही है और मैं तो कहता हूं कि उससे भी कहीं ना कहीं खराब स्थिति में अभी है कि इस तरीके से बाद पंद्रासो के लग पंद्रासो दोजाल लोग जुटा पाये ते सची वाले गेराव में और कहीं ना कहीं अब जो हैं ज्यादा नजर आने लगा है कहीं ना कहीं तो सीपी जोशी कर रहे हैं कि पूरी पार्टी को एक जूट किया जाए ऐसी स्थिति में अब एक ही चेरा बज जाता है बाजपा के पास वह है वसंद्रा राजे वसंद्रा राजे को कहीं ना कहीं ल चाहित लग अम गरें रही हैं कि जहां पर भी जा रहे हैं रजस्तान में कॉंग्रेस की सरकार JOE ,चाये करमचारियों में जा रहे हैं हम जनता के बीच में जा रहे हैं तमाम यही बातची तेचे आ रहे है कि इस बार मुक्यामंद्ञ के रीपट करवाएंगे सरकार तो ऐसी इस्तिति में आप वसुंद्रा राज्य का चेरा सामने लाया जाएगा तो इस्तिति अलग बन जाएगी अलग नजर आएगी और इस बार जिस तरीके से बाज़पा के अंदर किरोडिलाल मिना ने जो बागडोर समाल रखी है वो बागडोर समाल ने की जरूरत है हर ब परते खोल रहें लगाचार जलने मिसन गोठाला हो उससे पहले रीट के जो गोठा जो पेपर लिक वे ते उसमें किरोडिलाल मिना जो है वह ब्रिष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं यहां ते कि उन्हें मुक्यमंतिरिया सोग गहलोक के उपर हवाला के जैसे कई आरोप उन्होंने खुद ने लगा दिया वो यह भी करें कि मैं गलत हूँ तो मेरे ऊपर करें तो कहीं न कहीं अब कि रोड़िलाल मिर्ना जिस तरीके से इसतरीके से ब्रस्टाचार का मुद्दा लेकर सटकों के उपर हैं इसी तरीके कि कई और मुद्दिय लेकर भास्पा भी सटकूपर और आएगी लेकिन अब महज 3-4 माईने रह गए ऐसे में अब जनता का पर्शेप्शन बनाना यहां से जरूरी है कि किस तरीके से जनता अब भास्पा को चाहेगी या कॉंग्रेस को वोड़ देगी तो जनता जो करेगी वो होगा लेकिन फिलाल की इस 27 तारिक के बाद पिर अमिट्सा, जयपि नद्ड्ड उनके लगातार यहां पर राजस्तान में दोरे हैं फिर परदानमंत्र नरंदर द्रमोधी के दोरे रहेंगे तो ऐसे इसतिति में प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी को बड़ी गोशना है करेंगे किसे तरीके की बाते र रगातार करें कि 2024 में भी परदानमंतिर नरेंदर मोधी ही होंगे तो ऐसे में अब 2023 से पटल बनाने की जरुरत है 2023 में जो विदान्सभा के चुनाव होंगे चाहे चार पांच जो राज्ये हैं चाहे राजस्तान हो चतिसगर्ड हो तेलंगाना हो मद्य परदेश हो सभी की बा कॉंग्रेस ने आज सथार में जी ति और अगले ही साल 25 पूरी लोग सुनाओं की सीटे जो है परदानमंतिर नरेंदर मोधी यानि की बाजपा नी जीती तो चेहरे चेहरा एहम होता है परदानमंतर नरेंदर मोधी का चेहरा जो है वो रोज पर यह हैं लेकिन विदान सभा जा रहा है कि लगातार वो चर्चावों में हैं लगातार रेलिया है लगतार के बीच में भी जा रहे हैं पतरकार वार्था उन्होंने की है तो लगतार वो जवाब भी दे रही है वसंद्रा राजे आती है तो एक नया जोस बनने का काम वसंद्रा राजे राजस्तान में करेगी तमाम तरीके के इसी खबर लेकर हम फिर आजिर होंगे अगले कारिकरम में हमारा चैनल आप फेस्बूक पे देख रहे हैं तो हमें फोलो जरूर करें यूटूब पे देख रहे तब तक के लिए जै ही जै भारत